Hello everyone, welcome back to my channel RIZWANA ASHIF और मैं हूँ रिजवाना, आपकी दोस्त एंड आपकी हो। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइज़ आज की इस वीडियो में आपके साथ बात करने वाली हूँ इस सदाबहार के पौधे के बारे में, जो अक्सर हमें मिल जाता है बाहर गार्डन एंड बगीचों में, और गाइज़ पूजा में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं ब्यूटी एंड सौंदर्य के लिए। तो आज इस वीडियो में आपको यही बताने वाली हूँ कि आप कैसे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और बिना एक पैसा खर्च किए आप इसके फ़ायदों का, इसके लाभ कैसे उठा सकते हैं। तो गाइज़ वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग यूज़फुल होने वाली है। वीडियो अच्छा लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में एक बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर लेना। तो चलिए बात कर लेते हैं सदाबहार के इस पौधे के बारे में। तो गाइज़ ये सदाबहार का पौधा है, आप लोग जानते ही होंगे। सदाबहार बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग पौधा है, इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं, अगर मैं आपको एक वीडियो में काउंट कराने लगूँ तो ये वीडियो छोटा पड़ जाएगा। तो गाइज़ इसे, इस पौधे को नयनतारा के नाम से भी जाना जाता है और इस पौधे को सदाबहार के नाम से भी जाना जाता है। तो आप लोगों के यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। इसका जो उपयोग है वो वज़न घटाने में बहुत ही ज़्यादा हद तक कारगर होता है और इसके अलावा इसके बेनिफिट्स बहुत ही ज़्यादा हैं। ये जो पौधा है पूरे साल आपको हमेशा मिलता है, ऐसा नहीं कि सर्दी में नहीं मिलेगा, गर्मी नहीं मिलेगा, तो ये हर साल पूरे साल बारह मास ये पाया जाता है, इसलिए इसे सदाबहार के नाम से भी जाना जाता है। और इसका, इसका जो बेनिफिट्स हैं मैं आपको वन बाय वन बताऊंगी। इसके कलर की अगर हम बात करें तो ये आठ कलर में, या फिर आप बोल सकते हो एट कलर में, या फिर आप बोल सकते हो इसकी आठ वैरायटियाँ पाई जाती हैं। जी हाँ गाइज़, लेकिन सबसे ज़्यादा जो यूज़फुल होते हैं इसके जो पौधे होते हैं या फूल होते हैं वो गुलाबी और वाइट कलर के होते हैं। तो मतलब इसका जो बेनिफिट है वो गुलाबी और सफ़ेद फूलों का ज़्यादा होता है। तो आप इस तरह के पौधा ही अपने घर में लगाएं जिसे आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इंडिया में मोस्टली इसकी दो ही वैरायटी ज़्यादा पाई जाती हैं, ये गुलाबी कलर की और एक वाइट कलर की। तो गाइज़ इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं, सच में अगर मैं आपको एक वीडियो में बताने बैठूंगी तो बिल्कुल भी वीडियो मतलब छोटा पड़ जाएगा। सबसे पहले मैं बात बताती हूँ आपको फेस के लिए इसे आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। गाइज़ ये जो पौधा है, अगर आपको पिंपल प्रॉब्लम है, झाइयों की दिक्कत है, आपकी स्किन लूज़ हो गई है, झुर्रियों की दिक्कत है, अगर आपकी स्किन का कॉम्प्लेक्शन है जो डार्क हो गया है, तो आप इसे इस्तेमाल कीजिए। आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट देता है। आपके बालों के अंदर अगर ईचिंग की प्रॉब्लम है, खुजली की समस्या है, बाल बढ़ते नहीं हैं, तो आप इसकी पत्तियों का अर्क लगाइए अपने बालों में। वन बाय वन आपके साथ ये सब कुछ इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है।
तो गाइज़ ये सच है कि बस इसकी एक पत्ती से आपके बाल फिर से हो जाएंगे काले और आपके चेहरे पर चमक आएगी और शरीर आपका फ़ौलादी बन जाएगा। जी हाँ, इसके अंदर इतनी ताकत है, इसकी पत्तियों में, इसके फूलों में, कि आपका शरीर फ़ौलादी बना सकता है। बशर्ते आपको इसे इस्तेमाल करना आना चाहिए कि आपको इसे इस्तेमाल कैसे करना है। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ इसका जो बेनिफिट है डायबिटीज़ जो पेशेंट होते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ जो डायबिटीज़ पेशेंट होते हैं वो इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। गाइज़ इसके लिए, इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो पहले भी आपके साथ शेयर किया हुआ है। अगर आप लोग और ज़्यादा नॉलेज जानना चाहते हैं तो आप इससे पहले वाला मेरा वीडियो देख सकते हैं। तो मुझे कमेंट में किसी ने आ, कहा था कि आप हमारे साथ फुल नॉलेज दोबारा से सदाबहार की शेयर कीजिए, तो मैं इसलिए दोबारा से वीडियो बनाकर आपके साथ हाज़िर हूँ। तो सदाबहार का जो पौधा है इसे हम नयनतारा के नाम से भी जानते हैं और डायबिटीज़ पेशेंट के लिए गाइस ये संजीवनी बूटी का काम करता है और संजीवनी बूटी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि डायबिटीज़ के जो पेशेंट्स होते हैं उनके लिए ये इतना ज़्यादा उपयोगी है। आपको कैसे इस्तेमाल करना है, अगर डायबिटीज़ जो पेशेंट है गाइस उन्हें किस तरह इस्तेमाल करना है इस पौधे को, आपको सुबह रोज़ इसकी तीन से चार पत्तियां चबा चबा कर पानी के साथ खानी है और आपको आठ से दस दिन इस तरह से ये प्रोसेस करना होगा। और दस दिन के बाद आपको लग, आपको अपनी शुगर की जांच करके देखनी होगी। अगर आपको लगता है कि आपकी शुगर इससे कंट्रोल हो रही है, आपको फ़ायदा हो रहा है, तो आप एक हफ़्ते का गैप दीजिए, उसके बाद दोबारा आप इसे अगले हफ्ते से स्टार्ट कर सकते हैं। वही आपको तीन से चार पत्तियां रोज़ चबाकर खानी है और उसके बाद आपको ये आठ से दस दिन करना है। गाइस बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट के साथ ये डायबिटीज़ डायबिटीज़ का एक आप बोल सकते हो संजीवनी बूटी के नाम से जाना जाता है। डायबिटीज़ का ये दुश्मन है। नेक्स्ट मैं आपको आपके साथ बताती हूँ, अगर आपको खाज खुजली की समस्या है तो इसके पत्तों का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं। इसके पत्तों को तोड़कर आप इसका आ, मतलब एक पेस्ट बना लीजिए। इसका जो आ, पेस्ट होता है आप उसका मतलब एक चटनी सी बना लीजिए। आप उसे मिक्सर ग्राइंडर में बना सकते हैं, सिलबट पर बना सकते हैं। इस तरह से बनाकर आप इसे अपने दांत खाज खुजली वाली जगह पर इसे इस्तेमाल करेंगे तो दांत खाज खुजली धीरे धीरे दूर होने लगेगी। इसके अलावा अगर आपको इनसाइड जैसे कि कीड़े काट लेते हैं, जैसे मधुमक्खी होती है या कोई जहरीला कीड़ा या कोई मच्छर हो गया, इस तरह से अगर आपको काट लेता है कोई, तो आप इसकी पत्तियों को तोड़ेंगे और तोड़ने के बाद वहाँ से एक दूध निकलता है, उस दूध को आप उस जगह पर लगाएंगे जहाँ आपको किसी कीड़े ने काटा है, तो बहुत जल्दी आपको रिलीफ मिलेगा। अगर आपको स्वेलिंग की दिक्कत होने लगे तो स्वेलिंग की दिक्कत भी नहीं होगी। बहुत अमेजिंग ये रिज़ल्ट देता है। इसके अलावा अगर आपको सर में खुजली है तो आप इसका पत्तियों का आपको आपको इसकी पत्तियों का पेस्ट बनाना है और इसकी पत्तियों को छान लेना है और उसके बाद जो जूस निकलेगा वो आप मांग कर करके अपने सर में लगा लीजिए। उसके बाद जो रिज़ल्ट होगा वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होगा।
अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं और आप इसकी पत्तियों को चबा नहीं सकते, आपको दिक्कत होती है पत्तियाँ चबाने में, तो आप इस तरह से इसकी पत्तियों को एक बाउल में रख दीजिए। रात भर के लिए पानी में भिगोकर इसकी फूलों को और इसकी पत्तियों को मिक्स करके और सुबह उठकर आप इसको, इसके पानी को छान कर पी लीजिए। ये पानी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट देता है। बहुत जल्दी डायबिटीज़ डायबिटीज़ को मधुमेह की परेशानी को ये ख़त्म करता है। बहुत ही आराम से पाया जाने वाला ये पौधा इतनी ज़्यादा औषधीय गुणों से मतलब लबालब और आप बोल सकते हो भरपूर है कि इसे इस्तेमाल करने के लिए आपकी उम्र कम हो जाएगी, लेकिन इसके गुण कम नहीं होंगे। सदाबहार की पत्ती और फूलों का लेप बनाएँ, उस मतलब ये एक एंटीबैक्टीरियल की तरह भी काम करता है। अगर आपको पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम है, इशू है आपके फेस पर पिंपल एंड प्रॉब्लम, पिंपल का इशू है, प्रॉब्लम है, तो आप सदाबहार की पत्ती और फूलों का एक पेस्ट बना लीजिए, एक लेप बना लीजिए और उसे अपने जहाँ आपको पिंपल की प्रॉब्लम है, जहाँ पर आपको एक्ने की दिक्कत है, वहाँ पर इसको लगा दीजिए। रात भर आई मीन इसको लगाने के बाद 15 से 20 मिनट आप इसे छोड़ दीजिए और उसके बाद अपना फेस वॉश कर लीजिए। बहुत जल्दी आपके ये बैक्टीरियल प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा। ये एंटी बैक्टीरियल होता है जो कि आपकी स्किन से इन्फेक्शन को फिनिश करता है, ख़त्म करता है और आपकी स्किन को अंदर से रेडिएंट एंड हील करता है। तो गाइज़ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होते हैं इसके बेनिफिट और इसका रिज़ल्ट भी, बशर्ते आपको इसे इस्तेमाल करना आना चाहिए। गाइज़ ये जो इसका जो इसकी जो पत्तियाँ हैं वो आप चेहरे और सर पर दोनों में इस्तेमाल कर सकते हैं और बट इसकी जो फूल हैं वो आप चेहरे पर ही इस्तेमाल करेंगे और सिर्फ खाने में इस्तेमाल करेंगे। इसके फूलों का आप सर पर इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसके अलावा इसकी जो पत्तियाँ होती हैं बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपको फेस पर कोई झाइयों की दिक्कत है, परेशानी है, ऐसा कोई इशू है तो उसे भी ये दूर करता है। गाइज़ ये वीडियो कैसी लगी, इन्फॉर्मेशन मेरी कैसी लगी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत मेहनत करती हूँ आप लोगों के लिए, प्लीज़ एक मेरी वीडियो को एक लाइक ज़रूर किया कीजिए वीडियो अच्छा लगे तो। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो और आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसकी पत्तियों का जो यूज़ है वो आप वज़न घटाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसकी पत्तियाँ जो इसके फूल होते हैं आपको दो से तीन चबा चबा कर खाने हैं और आपको बहुत जल्दी इसके रिज़ल्ट मिलने लगेंगे। इसी तरह की और मज़ेदार और अमेजिंग वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।